नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में IndiGo Airlines से आ रही तीन बड़ी खबरों के बारे में जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें ताकि आपको ये पूरी जानकारी मिल सके। IndiGo Airlines से पहली बड़ी खबर शेयर प्राइस को लेकर सामने आ रही है। शेयर मार्केट में लगातार गिरावट होने के बावजूद भी IndiGo Airlines के शेयर में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। पिछले तीन दिन के ट्रेडिंग सेशन में IndiGo Airlines के शेयर प्राइस में काफ़ी उछाल देखने को मिला। अच्छी बात यह है कि जहां मार्केट के सभी शेयर गिर रहे हैं, वहीं IndiGo Airlines के शेयर प्राइस बढ़ रहे हैं। इसी तरह दोस्तों, IndiGo Airlines इंटरनेशनल फ्लाइट की संख्या भी लगातार बढ़ा रही है। यदि आप पुणे एयरपोर्ट से ट्रैवल करने वाले हैं तो पुणे से दुबई के लिए IndiGo Airlines अपनी नई अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों की शुरुआत तेईस नवंबर से कर रही है, जिसकी फ्लाइट की टिकट आप बारह हज़ार चार सौ इक्यावन रुपये में बुक कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, दिसंबर महीने से IndiGo Airlines मलेशिया के लिए भी अपनी नई अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें बेंगलुरु एयरपोर्ट से स्टार्ट कर रही है। साथ ही साथ दोस्तों, IndiGo Airlines से अगली बड़ी खबर मॉरिशस से सामने आ रही है। आपको बता दें कि बेंगलुरु से मॉरिशस के लिए पहली बार अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों की शुरुआत IndiGo Airlines ने कर दी है और आज IndiGo Airlines ने पहली बार मॉरिशस एयरपोर्ट पर सक्सेसफुली लैंडिंग भी किया है। दोस्तों, आप ये वीडियो देख सकते हैं जिसमें दिखाया गया है कि किस तरीके से IndiGo Airlines ने अपनी पहली फ्लाइट को लेकर सेलिब्रेशन किया है।